केंद्र सरकार के 9 साल पूरे होने के मौके पर भाजपा के महाजनसंपर्क अभियान की शुरुआत अजमेर से। मोदी कैबिनेट ने अन्न भंडारण योजना को दी मंजूरी, सहकारिता के क्षेत्र में होगा बड़ा बदलाव। बेरोजगारी भत्ते की आज दूसरी किश्त जारी, मुख्यमंत्री ने कहा रोक हटते ही नौकरी के विज्ञापन आ रहे हैं, मैंने अपना वादा निभाया। और एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत जांजगीर चांपा के भ्रमण पर गुजरात पुलिस टीम देश के पहले किसान स्कूल को देखकर पुलिसकर्मी हुए प्रसन्न। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ अमृता शर्मा और अब समाचार विस्तार से। केंद्र सरकार के 9 साल पूरे होने के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के पुष्कर से भाजपा के महाजनसंपर्क अभियान की शुरुआत करते हुए 9 साल की उपलब्धियों और योजनाओं के बारे में विस्तार से बताया। राजस्थान विधानसभा चुनाव की तैयारियों की औपचारिक शुरुआत भी अब हो चुकी है। पीएम मोदी ने कहा कि केंद्र में बीजेपी की सरकार के 9 साल भी पूरे हो गए हैं। भाजपा की सरकार के 9 साल देशवासियों की सेवा के रहे हैं। भाजपा सरकार के 9 साल देश में सुशासन के रहे हैं। भाजपा सरकार के 9 साल गरीब के कल्याण के रहे हैं। पीएम मोदी ने कहा, 2014 से पहले सरकार रिमोट कंट्रोल से चलती थी। पीएम के ऊपर एक सुपर पावर काम किया करती थी।
रिमोट कंट्रोल से चल रही थी, निर्णय होते नहीं थे, नीतियाँ चौपट थी, निवेशक निराश थे, युवाओं के सामने अंधकार था। जनता से वोट लेकर कांग्रेस जनता को ही कोस रही थी। भाइयों और बहनों, घोर निराशा के इसी माहौल को 2014 में आपने एक वोट से विकास के विश्वास में बदल दिया।
पीएम मोदी आज जिस महाजनसंपर्क अभियान की शुरुआत कर रहे हैं, वह भाजपा द्वारा चलाया जा रहा अब तक का सबसे बड़ा अभियान है। कुल 288 शीर्ष भाजपा नेता और 16 लाख पार्टी कार्यकर्ता केंद्र में पार्टी के शासन के 9 वर्षों में उपलब्धियों का संदेश देने के लिए सभी लोकसभा सीटों को कवर करने वाले 10 लाख बूथों और 144 समूहों में मतदाताओं के साथ बातचीत करेंगे। मोदी कैबिनेट ने देश में अनाज भंडारण को बढ़ाने के लिए एक बड़ा फैसला लिया है। इसके अंतर्गत सहकारिता क्षेत्र में अनाज भंडारण की क्षमता को बढ़ाया जाएगा। इस योजना पर करीब एक लाख करोड़ खर्च होंगे। केंद्र सरकार की ओर से किसानों को लाभ पहुँचाने के उद्देश्य से अन्न भंडारण योजना शुरू की गई है। इस योजना को किसानों के लिए काफी अहम माना जा रहा है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर की ओर से इस योजना पर बयान जारी करते हुए कहा गया है कि आज की कैबिनेट बैठक में सहकारिता क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी अन्न भंडारण योजना के अनुमति अनुमोदन पर आज निर्णय लिया गया है। अभी तक कुल 1450 लाख टन भंडारण की क्षमता है और अब 700 लाख टन भंडारण की क्षमता सहकारिता क्षेत्र में शुरू होगी।
सहकारिता के क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी भंडारण योजना की शुरुआत करने जा रहे हैं। अभी तक कुल मिलाकर 1450 लाख टन भंडारण की क्षमता है। अब 700 लाख टन भंडारण की क्षमता सहकारिता के क्षेत्र में शुरू होगी। भारत में कुल मिलाकर देखा जाए तो 3100 लाख टन फूड ग्रेन्स की पैदावार होती है। और सबसे बड़ी समस्या यह है कि जो वैल्यूएबल फूड ग्रेन्स हैं वो नष्ट इसलिए भी हो जाते हैं कि भंडारण की क्षमता नहीं होती, ट्रांसपोर्टेशन में खराब हो जाते हैं और किसानों को भी उचित दाम अगर लगता है कि पंद्रह दिन बाद, महीने बाद मिल सकते हैं, लेकिन भंडारण की क्षमता नहीं है तो उसको भी बेचना ही पड़ता था। अब इससे फर्क क्या पड़ेगा? ये देश में खाद्यान्न भंडारण क्षमता में वृद्धि भी करेगा और खाद्यान्नों के आयात में कमी लाएगा, खाद्यान्न सुरक्षा हमारी और मजबूत होगी, सुनिश्चित करेगा। ये पैक्स को भी पब्लिक प्राइमरी एग्रीकल्चर सोसाइटी जो है इनको भी मजबूत करेगा।
सहकारिता मंत्रालय देश के विभिन्न राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों में कम से कम 10 चुने हुए जिलों में एक पायलट परियोजना चलाएगा। यह पायलट प्रोजेक्ट इस योजना की विभिन्न क्षेत्रीय आवश्यकताओं के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करेगा, जिसे इस योजना के देशव्यापी कार्यान्वयन में शामिल किया जाएगा।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मणिपुर दौरे पर हैं। पिछले चार दिनों से मणिपुर में रहकर बिगड़े हालातों की समीक्षा कर रहे हैं और विभिन्न समुदायों से चर्चा भी कर रहे हैं। सीमावर्ती कस्बे मोरेह में अमित शाह कई सामाजिक संगठनों के नेताओं के साथ अनेक शांति वार्ताएँ कर रहे हैं। म्यांमार की सीमा से लगे इस कस्बे में विभिन्न समुदायों के लोग अनेक वर्षों से मिलकर रह रहे हैं, परंतु अब बहुसंख्यक समुदाय के अधिकांश लोग कस्बे छोड़कर चले गए हैं और म्यांमार सहित कई अन्य जगह पर शरण ले रहे हैं। मणिपुर में हुए हिंसात्मक घटना में मारेह सर्वाधिक प्रभावित हुआ है। गृह मंत्री आज दिन भर मोरेह में बहुसंख्यक समुदाय के प्रभावित परिवारों से मिलेंगे और इसके साथ ही वो चर्चा भी करेंगे। वे मीती समुदाय के लोगों के साथ भी शांति वार्ता में भाग लेंगे। पूर्वी इम्फाल जिले के लितनपोकीपर गांव में सुरक्षा बलों और संदिग्ध उग्रवादियों के बीच रुक रुक कर गोलीबारी हो रही है। गृह मंत्री अमित शाह ने हिंसा प्रभावित मणिपुर में नौ बैठकें ली। इसमें इम्फाल में बहुसंख्यक मेइती और चूराचंदपुर में कुकी जनजाति के बीच सुलह की कोशिशों के साथ जरूरी निर्देश भी दिए गए। मणिपुर करीब एक महीने से जातीय हिंसा से प्रभावित है। अमित शाह चर्च के पदाधिकारियों के साथ साथ कुकी समुदाय के बुद्धिजीवियों से भी मिल रहे हैं ताकि उनकी शिकायतों को समझा जा सके। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार के नौ वर्ष पूरे हो गए हैं। इसी कड़ी में नौ साल की सफलता और योजनाओं की जानकारी देने के लिए सभी केंद्रीय मंत्रियों को राज्यवार जिम्मेदारी दी गई है। केंद्र में भाजपा सरकार के नौ साल पूरे होने के उपलक्ष्य में 30 मई से एक महीने का जनसंपर्क अभियान शुरू हो चुका है। 30 मई से 30 जून तक महाजनसंपर्क अभियान चलेगा। नौ साल की सफलता पर केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने बताया कि देश में भाजपा सरकार आने के बाद से भारत तेजी से बढ़ते हुए विश्व की पांचवी मजबूत अर्थव्यवस्था के रूप में विकसित हो रहा है और लगातार नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश तरक्की कर रहा है।
But look at where the country has come in the last nine years. You were the 10th largest economy or the fifth largest economy. Today, you are slowly but surely on your way to becoming the third largest economy if this rate of growth continues. And who knows, by 2024, 2025, and you are going from that on to a 7, 8, 10 trillion dollar economy. Per capita income has gone up in this country, doubled since 2014 and now. The figures I'm getting you, if you go by the Ernst & Young projection, by 2040, you will be a 28 trillion dollar economy. What the Honorable Prime Minister said was, Viksit Desh, developed country by 2047 on Amrit.
मुख्यमंत्री निवास कार्यालय रायपुर में आयोजित कार्यक्रम में बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत राशि ऑनलाइन ट्रांसफर की गई। बेरोजगारी भत्ता कार्यक्रम में प्रदेश भर से युवा जुटे थे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पैंतीस लाख पाँच हजार तीन सौ पंचानवे युवाओं के खाते में बत्तीस करोड़ पैंतीस लाख पच्चीस हजार रुपए ट्रांसफर किए। बेरोजगारी भत्ते की आज दूसरी किश्त दी गई है। पिछली बार बेरोजगारी भत्ते की पहली किश्त के रूप में छियासठ हजार एक सौ पचासी युवाओं को सोलह करोड़ चौवन लाख बासठ हजार पाँच सौ रुपए की राशि अंतरित की गई थी। इस बार युवा बेरोजगारों को दूसरी किश्त दी गई। इसे मिलाकर एक लाख पाँच हजार तीन सौ पंचानवे युवाओं के खाते में अड़तालीस करोड़ नवासी लाख सत्यासी हजार पाँच सौ रुपए की राशि अंतरित हो गई। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि पिछले बार बेरोजगारी भत्ते की राशि देते हुए मैंने कहा था कि रोक हटते ही नौकरी के विज्ञापन आएँगे। आज मैंने अपना वादा निभाया है और सभी विभागों में लगातार नौकरी के विज्ञापन आ रहे हैं।
तीस अप्रैल को मैं यही घोषणा किया था कि जिस दिन आ, हमको अनुमति मिलेगी उसी दिन दूसरे दिन सारे अखबारों में मीडिया में वो इश्तेहार भरा पड़ा रहेगा और लगातार आ, सारे विभागों की भर्तियाँ प्रारंभ हो गई है, विज्ञापन निकल रहे हैं। तो कुछ लोग व्हाट्सएप में कह रहे हैं कि कका अतिक जल्दी जल्दी मत करना का, थोड़ा के रुक के करना भाई। तो दूसरा दूसरा उसका साथी कहता है भैया फीस नहीं लगता व्यापम और पीएससी में, सरकार ने वो भी माफ कर दिया है।
1680 प्रकरण अपील के लिए बेरोजगारी भत्तों के आवेदन की नियमानुसार पात्रता जाँच हो रही है। जिन मामलों में भत्ता स्वीकृत नहीं किया गया है उन्हें अपील का अधिकार दिया गया है। आपको बता दें 1680 प्रकरण अपील के लिए कलेक्टरों के समक्ष प्रस्तुत किए गए हैं। इनमें से एक सौ सत्तासी प्रकरणों में भत्ता स्वीकृत कर लिया गया है। चार सौ तिरानवे प्रकरण अस्वीकृत कर दिए गए हैं और इसके साथ ही एक हजार एक प्रकरण अभी लंबित हैं। पोर्टल में भी ऑनलाइन शिकायत करने की व्यवस्था की गई है। इसमें 2942 शिकायतें प्राप्त हुई। इनमें से 1425 शिकायतें निराकृत कर दी गई हैं। केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत जांजगीर चांपा जिले के भ्रमण पर गुजरात के राजकोट से पुलिस टीम पहुँची है। बहेराडीह गाँव स्थित कुंज बिहारी साहू किसान स्कूल में गुजरात के पुलिसकर्मियों ने छत्तीसगढ़ की 36 भाजी जैसे लाल, पालक, अमारी, पटवा, कांदा, करपता, चेच आदि भाजियों की जानकारी ली। देश के पहले किसान स्कूल को देखकर पुलिसकर्मी काफी खुश हुए। इसके साथ ही किसान स्कूल में किए जा रहे कार्यों की उन्होंने सराहना की।
हम गुजरात से आए हैं और यहाँ पे हमने जो किसान स्कूल में जो जैविक खेती होती है और रेशम की खेती अलग अलग धान की खेती होती है, उसका संशोधन भी होता है, कैसे उसमें से कापड़ बनता है, कैसे उसको दवाई में यूज़ करते हैं, जैविक खातर है, उसका क्या उपयोग है अलग अलग तरीके के पेड़ पौधे हैं जो जैविक तरीके से बनते हैं और खेती में बहुत बड़े उपयोगी होते हैं। ऐसा संशोधन केंद्र है, किसान कुल बहुत अच्छा है। हमको यहाँ आके अलग अलग तरीके से बहुत अच्छा जानने को मिला है और यहाँ कर कुछ सब कुछ नया जानने को मिला है और यहाँ आकर बहुत खुशी हुई है।
यहाँ पर हमने अलग अलग प्रकार के रेशा और सब कुछ देखा, जैसे कि छत्तीस प्रकार की भाजी और वगैरह सब देखा और कैसे ये लोग ये वेस्ट माल में से बेस्ट बनाते हैं, ये सब देखा और देख के बहुत ही बड़ा अच्छा लगा।
कहाँ से आए हैं और?
हम लोग गुजरात से है, गुजरात पुलिस डिपार्टमेंट से आए हैं, राजकोट सिटी से।
किसान स्कूल के संचालक दीनदयाल यादव और नवाचारी कृषक रामाधार देवांगन ने गुजरात के पुलिसकर्मियों को संरक्षित बीज, किसान स्कूल के धरोहर, जैविक खाद, अक्षय चक्र कृषि मॉडल और मंजिल दर मंजिल खेती, गोबर गैस सिस्टम, निमसार निर्माण की जानकारी दी।
आज गुजरात के पुलिस विभाग की जो टीम यहाँ पर उन्होंने जो एक्सपोजर किया है भ्रमण, उस भ्रमण के दौरान उन्होंने न सिर्फ यहाँ पर जैविक कृषि का एक सुंदर मॉडल देखा, बल्कि कृषि क्षेत्र में कई एक नवा चीज नवाचार को भी उन्होंने देखा है। और उन्होंने नवाचार के साथ साथ छत्तीसगढ़ की छत्तीस भाजियों और उनके वेस्ट से चीज वेस्ट से जो बेस्ट चीज़ हमारे जो रामाधार देवांगन भैया जो बना रहे हैं, चाहे वलसी का हो या केला का हो या छत्तीसगढ़ के छत्तीस भाजियों के वेस्ट से हो, उनको देख करके उन्होंने भूरी भूरी प्रशंसा किया है।
गुजरात के पुलिसकर्मियों ने कहा कि देश के पहले किसान स्कूल बहेराडीह में आकर उन्हें बेहद खुशी हुई। किसान स्कूल में किए जा रहे अनेक नवाचार की जानकारी मिली। यहाँ किसानों ने साथ मिलकर जो प्रयोग किया है वह अन्य किसानों के लिए मिसाल है। वे गुजरात में जाकर किसानों के इस खास प्रयास किसान स्कूल के बारे में जरूर बताएँगे। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। केंद्र सरकार के 9 साल पूरे होने के मौके पर भाजपा के महाजनसंपर्क अभियान की शुरुआत अजमेर से। मोदी कैबिनेट ने अन्न भंडारण योजना को दी मंजूरी, सहकारिता के क्षेत्र में होगा बड़ा बदलाव। बेरोजगारी भत्ते की आज दूसरी किश्त जारी, मुख्यमंत्री ने कहा रोक हटते ही नौकरी के विज्ञापन आ रहे हैं, मैंने अपना वादा निभाया।
और एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत जांजगीर चांपा के भ्रमण पर गुजरात पुलिस टीम देश के पहले किसान स्कूल को देखकर पुलिसकर्मी हुए प्रसन्न। इसी के साथ यह समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।